हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम Jagdeep है और मैं 18 सालों से इकोनॉमिक्स पढ़ा रही हूँ। इन 18 सालों में मैंने सभी नेशनल और इंटरनेशनल बच्चों को पढ़ाया है और इसीलिए मुझे सभी के पेपर पैटर्न्स और आंसरिंग टेक्निक्स की नॉलेज है। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि ये वीडियो सीरीज़ जो है ये कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के ऊपर बन रही है, तो अगर आप लोगों ने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसे देख लें, क्योंकि उस वीडियो के कॉन्सेप्ट्स को समझे बिना इस वीडियो को समझना आपके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा। एंड बच्चों, अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस वीडियो सीरीज़ के ख़त्म होते ही मैं इस टॉपिक के नोट्स रिलीज़ करूँगी। ठीक, so without wasting any time further let's get started. जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था कि ये वीडियो सीरीज़ कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पे बेस्ड होगी या कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पे फोकस्ड होगी। उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको पहले समझने होंगे ताकि आप कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के लॉज और how to find consumer equilibrium को समझ सको। ठीक है, तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी utility के बारे में, उसके मीनिंग्स और फीचर्स के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉन्सेप्ट्स ऑफ utility के बारे में। सो utility के दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, एक है total utility और दूसरा है marginal utility, और ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं इन दोनों सेगमेंट्स को स्टडी करने के लिए। कौन-कौन से सेगमेंट्स हैं ये? एक तो है law of diminishing marginal utility या लॉ ऑफ डीएमयू जैसे हम बोलते हैं इसे, और दूसरा है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम स्टडी करने के लिए under single commodity and two commodities. ठीक, तो पहले हम total utility के बारे में बात करेंगे। Total utility को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो मान लो एक स्टूडेंट है, एक बच्चा है और उसका नाम है अजय। ठीक है, अजय, और अजय कंज्यूम कर रहा है mango slices, mango slices, mango slice drink नहीं, ठीक है, वो कैटरीना कैफ जिसकी ऐड देती है वो नहीं, प्रॉपर मैंगो काट करके जो स्लाइस बनती है मैंगो स्लाइसेस, वो खा रहा है। ठीक है, अब इन मैंगो स्लाइसेस को खाने के बाद इसे कुछ हैप्पीनेस मिल रही होगी, कुछ सेटिस्फैक्शन मिल रहा होगा, और हमने हमारी पिछले वीडियो में इस पर बात की थी कि हम इस सेटिस्फैक्शन को न्यूमेरिकल वैल्यू दे सकते हैं जिसे हम यूटल्स में मापते हैं। ठीक है, किस में मापते हैं? यूटल्स में। अब total utility के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए एक छोटा सा टेबल बनाते हैं। ठीक है, टेबल कुछ इस तरीके से बनेगा। पहले तो हम उस commodity का नाम लिखेंगे जो हमारा कंज्यूमर जो है वो कंज्यूम कर रहा है। ठीक है, सो commodity का नाम क्या है? Mango slices. मान लो अजय ने पहली मैंगो स्लाइस खाई और उससे उसे ट्वेंटी यूटल्स की सेटिस्फैक्शन मिल गई।
अब दो स्लाइसेस खा ली, उससे थर्टी फाइव यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिल गई। तीन स्लाइसेस खा ली, उससे फोर्टी फाइव यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिली। चार मैंगो स्लाइसेस खाने पर फिफ्टी टू यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिली। फाइव मैंगो स्लाइसेस खाने पर फिफ्टी फाइव की सेटिस्फैक्शन मिली। सिक्स मैंगो स्लाइसेस खाने पर फिफ्टी फाइव यूटिल्स की ही सेटिस्फैक्शन रही और सेवन मैंगो स्लाइसेस खाने पर भाई अजय को फिफ्टी थ्री यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिली, है ना। अब अगर हम इसे प्रॉपरली एनालाइज करें तो अनटिल अ सर्टन पॉइंट, यानी कि पाँच मैंगो स्लाइसेस खाने तक ये जो सेटिस्फैक्शन थी ये इंक्रीज हो रही थी, बढ़ रही थी। ट्वेंटी से थर्टी फाइव हुई, थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से फिफ्टी टू और फिफ्टी टू से फिफ्टी फाइव। फिफ्थ और सिक्स्थ मैंगो स्लाइस पे जो सेटिस्फैक्शन लेवल था वो सेम था, है ना, फिफ्टी फाइव पर फिफ्टी फाइव ही रहा। सिक्स्थ और सेवेंथ मैंगो स्लाइस पर लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो था वो घट गया, फिफ्टी फाइव से फिफ्टी थ्री पर आ गया, यानी कि हमारी जो सेटिस्फैक्शन थी अजय की वो कम हो गई, गिर गई। ठीक, तो यहाँ हमने क्या किया, हम क्या कैलकुलेट कर रहे हैं कि भाई सारी मैंगो स्लाइसेस खाने के बाद अजय की जो लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन है वो कहाँ पर है, किस लेवल पर है। अब हम इसे लिखेंगे कैसे, है ना, और ये है क्या, इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं Total Utility. अब इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे, लिखेंगे कैसे इसके बारे में। सो Total Utility को हम इस तरह से डिफाइन करेंगे, total satisfaction derived from consumption of all the possible units of a commodity. ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम टीयू लिखते हैं। ठीक है, अब इसका फॉर्मूला क्या है, so T U N is equal to U one plus U two plus U three dot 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 plus U N. ठीक है, सो ये एन जो है यहाँ पर, ये एन जो है ये आपका लास्ट यूनिट है जो आप कंज्यूम कर रहे हो एज अ कंज्यूमर। तो अजय ने यहाँ पे जो सेवेंथ यूनिट कंज्यूम की है दैट इज़ एन। ठीक है, कई सारी कमोडिटीज़ होती हैं जिसमें तीन यूनिट्स ही लगेंगे कंज्यूम करने के लिए, सेटिस्फैक्शन डिराइव करने के लिए, तो एन थ्री यूनिट्स हो जाएगा या थर्ड यूनिट हो जाएगा। ठीक, समझ में आ गया बच्चों? तो ये जो है ये फॉर्मूला जो है हमें कम्प्लीटली हर बार याद रखना है ताकि हमें पता चल जाए कि भाई Total Utility जो है वो इस तरह से कैलकुलेट की जाती है। Total Utility का एक फॉर्मूला और है जो हम Marginal Utility स्टडी करने के बाद ही पता कर सकते हैं। ठीक है, सो ये फॉर्मूला नंबर वन है। फॉर्मूला नंबर टू के लिए हम थोड़ी सी जगह छोड़ देते हैं और दोबारा यहाँ पर आएंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं और स्टडी करते हैं Marginal Utility. यहाँ पे भी हम बना लेते हैं लाइन।
क्योंकि Marginal Utility हम यहीं कैलकुलेट करेंगे। लिख लेती हूँ, Marginal Utility. अब मार्जिनल जो वर्ड है, ये वर्ड जो है Macroeconomics में आप कई बार पढ़ोगे और कई कॉन्सेप्ट्स के साथ जोड़ करके पढ़ोगे। कैसे जोड़ करके पढ़ोगे? जैसे आप utility के साथ पढ़ रहे हो, ठीक है। सो utility में हम marginal utility पढ़ रहे हैं। इसी तरह से जब कॉस्ट और रेवेन्यू एनालिसिस होंगे वहाँ पर भी मार्जिनल जो, अ, कॉन्सेप्ट है वो स्टडी किया जाएगा। सो मार्जिनल कॉन्सेप्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Macroeconomics का, और इसकी अंडरस्टैंडिंग अगर हम यहीं से स्ट्रॉन्ग बना लें तो आगे वाले सेगमेंट्स में, आगे वाले चैप्टर्स में ये पढ़ना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक। सो Marginal Utility हम कैसे कैलकुलेट करेंगे या कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। On a general note, marginal utility का मतलब होता है हर एक एडिशनल यूनिट जो आप कंज्यूम करते हो एज अ कंज्यूमर एक गिवन commodity का, उस एडिशनल यूनिट से जो आपको हैप्पीनेस मिल रही है या जो आपको सेटिस्फैक्शन मिल रहा है उसे हम Marginal Utility बोलते हैं, ठीक है। अब इस सेगमेंट में जो हमने अजय के लिए कैलकुलेट किया है उसी के बेस पे हम Marginal Utility कैलकुलेट करेंगे, ठीक। सो पहले मैंगो स्लाइस में कंपेयर करने के लिए कुछ नहीं है, इसके लिए Marginal Utility निल रहेगी। पर जब पहले से दूसरे मैंगो स्लाइस पर अजय जा रहा है तो उसने एक एडिशनल मैंगो स्लाइस खाया और उस एक एडिशनल मैंगो स्लाइस से अजय को 15 यूटल्स की एक्स्ट्रा हैप्पीनेस मिल रही है, एक्स्ट्रा सेटिस्फैक्शन मिल रही है। तो Marginal Utility कितनी बन गई? 15 यूटल्स। ये प्लस साइन में यहाँ से निकाल देती हूँ, सिर्फ यहाँ बीच के कॉलम में ही ठीक है। अब दूसरे से तीसरे मैंगो स्लाइस पे आगे आ जाए, यानी कि फिर से एक एडिशनल मैंगो स्लाइस खाई, पर utility में 10 यूटल्स की सेटिस्फैक्शन ज़्यादा मिली है ना। तो Marginal Utility कितनी बन गई? 10 यूटल्स। थर्ड से फोर्थ मैंगो पे दोबारा से एक एडिशन हुआ, पर utility में 7 की एडिशन हो गई है ना। 45 से 52 यूटल्स की सेटिस्फैक्शन मिली, तो Marginal Utility बन गई 7 यूटल्स। 4 से फिफ्थ में फिर से एक एडिशन हुआ, पर utility में 3 एडिशंस हुए, 3 से utility, total utility जो है वो बढ़ गई। सो 3 यूटल्स की Marginal Utility हमें मिली है। अब फिफ्थ से सिक्स मैंगो स्लाइस पे एक एडिशन मैंगो स्लाइस खाई है, पर utility यहाँ पर चेंज नहीं हुई है ना, 55 से 55 पे ही रह गई। सो ये 0 यूटल्स की सेटिस्फैक्शन यहाँ पे मिली है, यानी कि टेक्निकली देखा जाए तो कोई एडिशनल सेटिस्फैक्शन यहाँ पर नहीं मिली। सो 0 यूटल्स।
और छठे से सातवें मैंगो स्लाइस पे दोबारा एक एडिशनल मैंगो स्लाइस खाया है अजय ने, बट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन अब कम हो गया, 55 से 53 पे आ गया, यानी कि दो यूटिल्स से marginal utility कम हो गई, गिर गई। ठीक, अब अगर हम थोड़ा ध्यान दें तो इस टेबल को हम कैसे रीड करेंगे। दो मैंगो स्लाइसेस खाने के बाद अजय को 35 यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिल रही है, पर दूसरा मैंगो स्लाइस खाने के बाद अजय को 15 यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिल रही है, है ना। तो हमने कैसे पढ़ा Total utility के लिए दो मैंगो स्लाइसेस, और marginal utility के लिए हमने कैसे पढ़ा दूसरी मैंगो स्लाइस। उसी तरह से पांच मैंगो स्लाइसेस खाने के बाद अजय को 55 यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिल रही है, पर फिफ्थ मैंगो स्लाइस खाने के बाद अजय को सिर्फ तीन यूटिल्स की सेटिस्फैक्शन मिल रही है। ठीक, सो Total utility क्या थी? जितने भी पॉसिबल यूनिट्स हैं एक commodity के, उन सारे यूनिट्स को जब आप कंज्यूम कर लेते हो उससे मिलने वाली सेटिस्फैक्शन टोटल सेटिस्फैक्शन है। Marginal utility एडिशनल सेटिस्फैक्शन है जो आपको मिलती है एक एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने के बाद। ठीक, अब marginal utility लिखने से पहले Total utility का formula number two, total utility could also be calculated as sigma marginal utility, यानी कि सारी marginal यूटिलिटीज़ को ऐड करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो हमारी Total utility है। तो अगर आप सारे marginal यूटिलिटीज़ ऐड कर लो इस एग्जाम्पल के तौर पे, 15 plus 10 plus 7 plus 3 plus 0 plus minus 2, आपकी जो Total utility का कैलकुलेशन आएगा वो होगा equal to 53, which is this total utility derived after consuming all the 7 units. सारे सात मैंगो स्लाइसेस खाने के बाद जो Total utility मिली है वो 53 यूटिल्स की है। ठीक, सो Total utility कैलकुलेट करने के दो फार्मूलाज हैं, या तो हम इंडिविजुअल यूटिलिटीज़ को ऐड कर लें या इस तरह से हम लिख दें सिग्मा marginal utility. बेसिकली इसे हम दूसरा सेपरेट फार्मूला नहीं बोलते हैं, इसी तरह से ये कैलकुलेट हो रहा है। हमने पहले इसे यू क्यों लिखा क्योंकि हमें marginal utility का जो कॉन्सेप्ट था वो नहीं पता था। अब जब हमें marginal utility का कॉन्सेप्ट पता है तो बेसिकली ये जो फॉर्मूला है इसको हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। ठीक, अब हम बढ़ते हैं marginal utility के फॉर्मूला की तरफ और डेफिनेशन की तरफ। सो marginal utility क्या है? शॉर्ट फॉर्म में एम यू, ठीक है, अंडरलाइन। सो marginal utility क्या है? Additional utility derived from consumption of one additional unit of a given commodity. ठीक है, अब इसका भी फॉर्मूला देख लेते हैं। Marginal utility of nth unit, n हमने पहले भी पढ़ा, n मतलब number of units of the commodity जो हम कंज्यूम कर रहे हैं as consumers. So total utility of n minus total utility of n minus 1. So मान लो एग्जाम्पल के तौर पे हम marginal utility of fourth unit निकाल रहे हैं, ठीक है। So total utility of 4 minus total utility of 4 minus 1, यानी कि total utility of fourth unit minus total utility of third unit. देख लें, सो थर्ड यूनिट की 45 है, फोर्थ यूनिट की 52 है total utility. यहाँ लिख दें अपने फॉर्मूला में 52 माइनस 45, यानी कि marginal utility of fourth unit is equal to 7। Check कर लें अपने टेबल में, marginal utility of fourth unit is equal to 7 utils. Perfect, समझ में आ गया बच्चों? अब हम देखते हैं दूसरा formula. Formula number 2, marginal utility is equal to change in total utility over change in quantity. ठीक है, अब चेंज हम कैसे करेंगे? New total utility minus old utility over new commodity unit minus old consumed unit. Example के तौर पे सो हम marginal utility फिफ्थ यूनिट की देख रहे हैं, तो फॉर्मूला के हिसाब से चेंज इन total utility देखनी है पहले, यानी कि फोर्थ यूनिट की देखनी होगी और फिफ्थ यूनिट की देखनी होगी, पहले वाली और अब वाली। Total utility फोर्थ यूनिट की थी 52 और फिफ्थ यूनिट की थी 55। ठीक है, फिफ्थ यूनिट की utility थी 55, फोर्थ की थी 52। चेंज इन क्वांटिटी कितनी थी? पहले फोर्थ था फिर फिफ्थ था, है ना। So 5 minus 4, 3 by 1, that is is equal to 3। Check कर लें, marginal utility of fifth unit is equal to 3 utils. ठीक है, सो इस तरह से हम total utility और marginal utility को कैलकुलेट करते हैं। पिछले ही वीडियो की तरह इस वीडियो में भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कुछ MCQs मिल जाएंगे। आप उन MCQs को सॉल्व करें और उसके जो भी आंसर्स आपको मिलते हैं या आपको लगते हैं राइट हैं, वो आप comment box में मुझे ज़रूर बताएं, ताकि मैं ये जान सकूं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है या नहीं आया है। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye now, take care.